अगर आप इंडिया से Canada ट्रैवल कर रहे हो तो आप अपने साथ कुछ ना कुछ पैसे भी लेके जाओगे और ये पैसे लेके जाने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं और इन सारे तरीकों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इनमें से कुछ तरीके ऐसे भी हैं जिसकी वजह से आपको काफ़ी सारा नुकसान झेलना पड़ सकता है, आपको काफ़ी लॉस हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारी फीस और काफ़ी सारी चार्जेस यहाँ पे लग जाते हैं अगर आपने ढंग से रिसर्च नहीं करी होगी तो। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको सारे तरीके बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप इंडिया से Canada पैसे लेके जा सकते हो। और मैं ये भी बताने वाला हूँ कि इनमें से आपको कौन सा तरीका चूज करना चाहिए, कौन सा तरीका सबसे सस्ता पड़ता है और कौन से तरीके में आप मैक्सिमम अमाउंट इंडिया से Canada लेके जा पाओगे कन्वीनियंटली बिना किसी प्रॉब्लम के। और मैं पर्सनली कितना अमाउंट Canada लेके जा रहा हूं और कौन से मोड के थ्रू लेके जा रहा हूं उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अब बात करते हैं हमारे पहले तरीके के बारे में जिसके थ्रू आप इंडिया से Canada पैसे लेके जा सकते हो, और वो है कैश। तो कैश के बारे में सबको पता है, आप अपने इंडियन रुपीस कैनेडियन डॉलर्स में कन्वर्ट करवाते हो, जिसको आप फिर बाद में Canada लेके जा सकते हो और वहां पे कहीं पे भी यूज कर सकते हो। काफी कन्वीनियंट रहता है इसको यूज करना, आप जहां पे भी जाओ कैश तो हमेशा एक्सेप्टेड होता ही है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम तब आती है जब आप इसको कन्वर्ट करवाने जाते हो। जब आप इंडियन रुपीस से कैनेडियन डॉलर्स में पैसे कन्वर्ट करवाते हो तो यहाँ पे आपको काफी हाई एक्सचेंज रेट देने पड़ते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ एक्सचेंज रेट हाई कैसे होते हैं। अब अगर आज के टाइम पे एक कैनेडियन डॉलर सिक्सटी रुपीज के इक्वल है, तो यहाँ पे जब आप अपना कैश कन्वर्ट करवाते हो इंडियन रुपीज से कैनेडियन डॉलर्स में, तो आपको सिक्सटी रुपीज का एक डॉलर नहीं पड़ेगा, आपको सिक्सटी टू रुपीज तक देने पड़ सकते हैं एक कैनेडियन डॉलर के लिए, क्योंकि ये जो बाकी के जो टू रुपीज होते हैं ना, जो आप ऊपर से एक्स्ट्रा दे रहे हो, ये इनका कमीशन होता है जितने भी लोग एक्सचेंज करते हैं। तो यहाँ पे आप एक काफी ज्यादा कमीशन दे देते हो एज एन एक्सचेंज रेट। और प्रॉब्लम तब आती है जब आप काफी हाई अमाउंट लेके जाते हो, one thousand dollars, two thousand dollars, तब ये दो दो रुपए ना काफी ज्यादा रुपए बन जाते हैं और आपका काफी सारा लॉस हो सकता है यहाँ पे। तो इसलिए कैश काफी कन्वीनियंट रहता है, आप इजीली हर जगह यूज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको हैवी एक्सचेंज रेट देना पड़ता है। और दूसरी चीज है कि कैश को यूज करना तो काफी कन्वीनियंट होता है, लेकिन कैश को कैरी करना इतना कन्वीनियंट नहीं होता, स्पेशली जब आप बहुत सारी अमाउंट लेके जा रहे हो, आपके पास काफी सारे नोट हैं, तो आप उसको हर जगह लेके घूमते रहोगे और हर जगह हमेशा ये सोचते रहोगे कि यार मेरा कैश सेफ तो है या फिर नहीं है, तो वो चीज़ काफी इनकन्वीनियंट हो जाती है। लेकिन फिर भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप Canada किसी भी मेथड से पैसे लेके जा रहे हो, कैश अपने साथ जरूर रखना, थोड़ा बहुत कैश रखना, लेकिन आप अपने साथ कैश जरूर रखना, क्योंकि काफी टाइम ऐसा हो सकता है कि आपका कार्ड काम नहीं कर रहा या फिर कहीं पे कार्ड एक्सेप्टेड नहीं है, तो आप वहां पे कैश में पेमेंट कर सकते हो। अब नेक्स्ट मोड है हमारा forex card. अब forex card भी यहाँ पे मैं आपको दो टाइप के बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेडिशनल forex card के बारे में, जो कि आप किसी भी बैंक से जाके ले सकते हो। अब यहाँ पे forex card में और कैश में क्या क्या अंतर है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि कैश में आपको एक्सचेंज रेट्स काफी ज्यादा हाई मिलते हैं, तो यहाँ पे अगर हम forex card से कंपेयर करें तो forex card में आपको एक्सचेंज रेट काफी कम मिल जाते हैं। जैसे पहले अगर आपको सिक्सटी रुपीज का सिक्सटी टू रुपीज लग रहे थे, तो यहाँ पे आपको सिक्सटी रुपीज के सिक्सटी वन रुपीज लगेंगे। मतलब पहले यहाँ पे दो रुपए का फर्क था, वहीं यहाँ पे एक रुपए का फर्क है। तो एक्सचेंज रेट यहाँ पे भी है, लेकिन एक्सचेंज रेट यहाँ पे कैश से कम है।
अब यहाँ पे आपको काफ़ी कन्वीनियंस मिल जाती है यूज़ और कैरी करने में एक फोरेक्स कार्ड को। आपको बस एक प्लास्टिक का कार्ड अपने साथ कैरी करना है हर जगह, आपको पिन याद होना चाहिए और आप कहीं पे भी पेमेंट कर सकते हो, चाहे वो स्वाइप करके करो, आप एटीएम से कैश विड्रॉ कर सकते हो, या फिर आप ऑनलाइन अगर आपको कुछ मंगाना है तो आप कार्ड की डिटेल्स डाल के ऑनलाइन भी हर चीज़ मंगा सकते हो। लेकिन यहाँ पे ट्रेडिशनल फोरेक्स कार्ड में प्रॉब्लम तब आती है जब आप देखते हो उनकी हिडन फीस। अब यहाँ पे आप किसी भी बैंक में चले और उनकी वेबसाइट पे जाके उनके फोरेक्स कार्ड के बारे में डिटेल्स रीड करो और उनकी फीस रीड करो तो आपको काफ़ी सारी फीस मिलेंगी। अभी मैं अपना बैंक का बताऊं, मैं अब नाम नहीं लूंगा कौन से बैंक की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन मैं अभी अपने पर्सनल बैंक की वेबसाइट पे गया था, उनके फोरेक्स कार्ड मैंने चेकआउट करे और वहां पे मैंने फीस देखी कि कितनी टोटल फीस लगती है। अब अगर मैं आपको एक एक करके फीस गिनवाऊँ ना, आप हैरान हो जाओगे। नंबर वन, आपको फोरेक्स कार्ड इशू करने के लिए एक फीस लगती है, मतलब सौ से डेढ़ सौ रुपये लगेंगे अगर आपको फोरेक्स कार्ड चाहिए। नंबर टू, अगर आपको फोरेक्स कार्ड में पैसे लोड करने हैं तो उसकी आपको फीस देनी पड़ेगी। नंबर थ्री, अगर आपने कैनेडियन डॉलर्स लोड करे और आपको यूएस डॉलर में पेमेंट करनी है तो आपको क्रॉस करेंसी की फीस लगेगी। और अगर आपने कैनेडियन डॉलर्स ही लोड करे और आपको कैनेडियन डॉलर में ही पेमेंट करनी है तब भी आपको एक फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ फीस देनी पड़ेगी, जिसको हम कहते हैं forex markup fees. और एक बार आपने अपने फोरेक्स कार्ड में पैसे डाल दिए तो आप उसको अपने कैनेडियन बैंक अकाउंट में ट्रांसफर नहीं कर सकते, आपको वो पहले अमाउंट विड्रॉ करनी पड़ेगी और इवन विड्रॉ करने में आपके अराउंड तीन कैनेडियन डॉलर्स की फीस लगेगी। और एक बार आपने वो विड्रॉ कर लिया तो उसके बाद आपको अपने कैनेडियन बैंक अकाउंट में उसको डिपॉजिट कराना पड़ेगा। अब यहाँ पे फोरेक्स कार्ड वैसे तो काफी इजी टू यूज रहता है, लेकिन यहाँ पे आपको काफी सारे हिडन चार्जेस मिल जाते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि हिडन चार्जेस हर फोरेक्स कार्ड में होते हैं। आप अपने बैंक के पास जाओ या फिर उनकी बैंक की वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हो कि कौन से कार्ड पे कितने चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे मेरे पास एक बेटर ऑल्टरनेटिव है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, और वो ऑल्टरनेटिव है नियो बैंक्स के डेबिट कार्ड। नियो बैंक कोई बैंक का नाम नहीं है, नियो बैंक मतलब जो मॉडर्न बैंक्स होते हैं, जो कि ऑनलाइन बैंक होते हैं, उनकी बात कर रहा हूं मैं। अब यहाँ पे ऐसे काफी सारे ऑनलाइन बैंक्स हैं, आपने सुना होगा कि आप ऑनलाइन आपने किसी बैंक का ऐप डाउनलोड करा, वहां पे आपने अपनी डिटेल डाली और आपका अकाउंट एकदम से आपका बैंक अकाउंट बन गया, आपको कुछ ज्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ेगा। तो मैं उन बैंक अकाउंट की बात कर रहा हूँ जो कि ईजिली आप ऑनलाइन यूज कर सकते हो, आपको किसी ब्रांच में जाने की जरूरत नहीं है। तो वो नियो बैंक्स आजकल काफी ज्यादा इमर्ज हो रहे हैं और ये आपको एक काफी अच्छी स्कीम्स प्रोवाइड कर रहे हैं अपने डेबिट कार्ड्स पे। और इवन ये फोरेक्स कार्ड भी नहीं है, ये एक नॉर्मल डेबिट कार्ड है जो कि एक नियो बैंक आपको प्रोवाइड कर रहा है। और इसमें क्या बेनिफिट्स मिल जाते हैं एक नॉर्मल एक ट्रेडिशनल फोरेक्स कार्ड से अगर हम कंपेयर करें तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अगर हम बात करें ट्रेडिशनल फोरेक्स कार्ड की तो वहाँ पे इशू होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। जब मैं अपने बैंक गया था और मैंने उनसे कहा था कि मुझे एक फोरेक्स कार्ड चाहिए तो उन्होंने मुझसे कहा था अभी अवेलेबल नहीं है, आपकी फ्लाइट कब है? मैंने कहा था मेरी फ्लाइट अप्रैल में है। तो कह रहे हैं अभी तो एक महीना है, आप बाद में आना आपको मिल जाएगा। और भाई मतलब ये क्या, मतलब ये कोई बात हुई क्या? अगर मुझे कार्ड चाहिए तो मुझे कार्ड प्रोवाइड कर दो, लेकिन नहीं भाई। तो ट्रेडिशनल बैंक से आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है जो कि मेरे साथ हुई। और अच्छा है भाई उन्होंने मुझे कार्ड नहीं दिया, वरना मैं नियो बैंक का कार्ड नहीं मंगाता और आपको ये वाली वीडियो शायद देखने को नहीं मिलती। और अगर हम दूसरी तरफ इस ऑनलाइन बैंक की बात करें तो यहाँ पे जो मुझे डेबिट कार्ड मिला, ये मैंने दो मिनट में अकाउंट बनाया ऐप पे और मुझे एक बैंक अकाउंट मिल चुका है। और उन्होंने मेरा कार्ड अब प्रिंट करना भी स्टार्ट कर दिया है और वो अराउंड दो हफ्ते के अंदर मेरे घर पे आ जाएगा। और अगर आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ तो मुझे जरूर बताना। दूसरी चीज ये कि इस टाइप के मॉडर्न डेबिट कार्ड्स में आपको बहुत कम फीस लगती है, जैसे कि इसमें कोई लोडिंग चार्जेस नहीं है क्योंकि आपका कैश जो है सीधा INR में यूज होता है और जब भी आप इस कैश को यूज करोगे तो वो सीधा एक करेंसी से दूसरी करेंसी में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब अगर आपने इसमें इंडियन रुपीज लोड करें और आप Canada जाके पेमेंट करते हो तो वो उस टाइम के एक्सचेंज रेट के हिसाब से इंडियन रुपीज से कैनेडियन डॉलर्स में कन्वर्ट हो जाएगा और आपको जीरो forex markup fees देनी पड़ेगी, जो कि नॉर्मल बैंक्स में यूजुअली टू टू थ्री परसेंट होती है। तो वो फीस आपकी यहाँ पे बिल्कुल जीरो हो जाएगी। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई ऐसा कार्ड लो जहां पे आपको zero percent forex markup fees लग रही है। और जैसे ही वो कार्ड आता है, मैं तो सोच रहा हूँ उसके ऊपर वीडियो बनाने का। आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि अगर आपको वीडियो चाहिए या नहीं, जहाँ पे मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूँ कि मैंने कैसे अकाउंट बनवाया और कैसे मेरे पास कार्ड है, उससे क्या क्या बेनिफिट्स हैं और क्यों आपको वो Canada लेके जाना चाहिए। मेरा तो काम ही है वीडियो बनाना, आप कमेंट से बता देना अगर आपको उसके ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं बना दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। और अगर आपको कुछ पूछना है या फिर कुछ डाउट है या फिर कोई प्रॉब्लम है या मुझसे बात करनी है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। यहाँ पे मेरी Instagram की आईडी आ रही होगी, फॉलो जरूर कर लेना और मैं हर मैसेज का रिप्लाई जरूर कर देता हूँ। तो ये तो थे वो दो मेथड जिससे आप इंस्टेंटली अपने साथ कैश कैरी कर सकते हो। लेकिन आगे जो मैं दो मेथड्स बताने वाला हूँ ना, उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको Canada में बैंक अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, उसके बाद आपके उस बैंक अकाउंट में पैसे आएंगे। तो यहाँ पे अगर आप इनिशियल फ्यू डेज के लिए अगर आप Canada में ट्रांजैक्शन करना चाह रहे हो, जब तक आपका बैंक अकाउंट नहीं खुलता तब तक आप कैश या forex card दोनों ऑप्शन को चूज कर सकते हो। मैंने पर्सनली क्या करा वो मैं इस वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा। अब बात करते हैं हमारे तीसरे ऑप्शन के बारे में जिसके थ्रू आप कैश Canada कैरी कर सकते हो, और वो है travellers cheque या फिर कह लो bankers cheque. अब इसमें होता क्या है कि आप किसी भी अपने इंडियन बैंक में जाओ और वहां पे आप अपने नाम पे एक चेक इशू करवा लो अपने ब्रांच से, और वो चेक आप Canada लेके जाओ अपने साथ, और जब आपका Canada में बैंक अकाउंट खुल जाएगा तो आप उनको वो चेक दे दो और वो आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे इंडियन बैंक अकाउंट से कैनेडियन बैंक अकाउंट में। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये आती है कि ये अराउंड पाँच से दस दिन भी ले सकता है, तो यहाँ पे आपको इतना टाइम वेट करना पड़ेगा जब तक आपके अकाउंट में पैसे नहीं आ जाते। अगर हम कन्वर्जन चार्जेस की बात करें तो वो forex card जितना ही है। यहाँ पे बस ये चेक कर लेना कि आपको कोई एक्स्ट्रा फीस ना लग रही हो। तो bankers cheque को भी अपने साथ कैरी करना काफी आसान है, और अगर आपको टाइम की कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप आठ से दस दिन वेट कर सकते हो तो आप bankers cheque को भी कंसिडर कर सकते हो। अगले अगर हम ऑप्शन की बात करें तो वो है wire transfer. अब wire transfer में भी सेम होता है, आप Canada जाओ, बैंक अकाउंट खुलवाओ, वहां पे आपको अपने आपके अकाउंट की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। उसके बाद आप अपने इंडियन बैंक से अपने कैनेडियन बैंक में wire transfer के थ्रू पैसे सेंड कर सकते हो। यहाँ पे जो है एक्सचेंज रेट काफी वेरी करता है, different bank different exchange rate आपको प्रोवाइड करते हैं। आप उनसे नेगोशिएट करने का भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन I don't know कि वो वर्क करेगा नहीं करेगा। लेकिन आप अपने बैंक में जाकर चेक कर सकते हो कि कितना एक्सचेंज रेट चल रहा है और कितना ओरिजिनल एक्सचेंज रेट है और कितना आपका बैंक प्रोवाइड कर रहा है। तो ये दोनों चीज़ आप जरूर चेक कर लेना और आप कंपेयर भी कर सकते हो उसको कि forex card से कि forex card में कितना एक्सचेंज रेट होता है। तो मेरे हिसाब से wire transfer का जो एक्सचेंज रेट है वो forex card के जितना या फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही है, और wire transfer काफ़ी जल्दी हो जाते हैं when compare to bankers cheque. Bankers cheque में जैसे कि आपको आठ से दस दिन लग सकते हैं, वहीं पे ही wire transfer में आपको दो या तीन दिन के अंदर आपका जो ट्रांसफर है वो हो जाता है। तो आप wire transfer को भी कंसिडर कर सकते हो। तो अब बात करते हैं कि मैं पर्सनली क्या करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं एक तो कैश लेके जाऊंगा और मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि कैश तो थोड़ा बहुत लेके जाओ, क्योंकि जहां पे आपका क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड नहीं चलेगा वहां पे आपका कैश चल जाएगा। तो मैं ट्वेंटी परसेंट अपनी मनी जो भी मैं लेके जाऊंगा उसका ट्वेंटी परसेंट मैं कैश में लेके जाऊंगा और बाकी एटी परसेंट मैं forex card के थ्रू लेके जाऊंगा, क्योंकि कैश तो मुझे लेके जाना ही है, लेकिन मैं अपने सारे पैसे कैश में नहीं रख सकता, नहीं तो मुझे काफी ज्यादा हाई एक्सचेंज रेट बेयर करना पड़ेगा। इसलिए मैं ट्वेंटी परसेंट कैश लेके जाऊंगा और बाकी एटी परसेंट कार्ड ताकि मुझे एक्सचेंज रेट भी काफ़ी कम पड़े। और बेस्ट चीज़ ये कि जिस कंपनी का मैं forex card ले रहा हूँ उसमें आप हंड्रेड रुपीज़ में Canada में किसी भी एटीएम से आप अपने पैसे विड्रॉ कर करा सकते हो सारे पैसे। और अगर आप कंपेयर करो किसी ट्रेडिशनल बैंक से तो वहाँ पे अराउंड थ्री कैनेडियन डॉलर्स की फीस है। बाकी आप bankers cheque और wire transfer को भी कंसिडर कर सकते हो, लेकिन मैं पर्सनली एक forex card और एक बाकी थोड़ा बहुत जो भी है कैश है वो मैं लेके जाऊंगा। तो ये तो हो गई पैसों की बात, लेकिन मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जहाँ पे मैंने आपको बताया दस आइटम्स के बारे में जो कि आपको Canada अपने साथ लेके जाने चाहिए। वो वाली वीडियो जरूर चेकआउट कर लेना, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। और अगर आप एक International Student हो तो मैंने आपके लिए भी वीडियो बनाई है कि आपको कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको Canada लेके जाने चाहिए, क्योंकि अगर आप ये डॉक्यूमेंट्स Canada लेके नहीं गए तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है इमिग्रेशन पे और Canada में लैंड होने के बाद। तो ये वाली वीडियो जरूर चेकआउट कर लेना, यहाँ पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। This was Samarjeet signing off.